Ram Ram, जय हिंद। बात करेंगे आज केवल टारगेट हम लोग करने वाले हैं पेट के फैट को, पेट की चर्बी को। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले हम एक चीज़ बता दें कि ये है हमारा फैट बर्नर, ठीक है, बिल्कुल आयुर्वेदिक है। अभी ऑनलाइन लॉन्च करने में भी छः महीने, तो अगर आप अभी परचेज़ करना चाहते हो तो उसके लिए सिंपल सा एक रूल है कि आप ये जो हमारा व्हाट्सएप का नंबर है, यही पेमेंट का नंबर है, बारह सौ पचास आप डायरेक्ट इसमें पेमेंट करके एड्रेस भेज के घर पे मंगा सकते हो, ठीक है। और हाँ, पर्सनल ट्रेनिंग के लिए भी यही नंबर है। हम बात कर रहे हैं आज पेट की चर्बी के लिए। देखो, ये मिथ अब बस्ट हो चुका है कि केवल पेट की चर्बी को आप टारगेट नहीं कर सकते, बट कुछ चीज़ें हैं जिनको टारगेट करके आप ये ज़रूर देख सकते हो कि आपकी पेट की चर्बी कम समझ में आएगी, ठीक है। तो उसके ऊपर आज हम लोग फोकस करने वाले हैं, ज़रा ध्यान से समझना इसको। सबसे पहली चीज़ ये करो कि शुगर को कंप्लीट बंद कर दो, जितना भी शुगर है, मतलब कि चीनी। अब यहाँ पे हम बात चाय कॉफ़ी की नहीं कर रहे हैं, क्योंकि अगर मान लो आप दो कप चाय कॉफ़ी दिन भर में पी भी लेते हो तो उसमें बहुत बड़े अमाउंट में आपके पास शुगर नहीं पहुँच रहा है, ठीक है। क्योंकि क्या होता है कि मुश्किल से दो चम्मच चीनी का इस्तेमाल करोगे दिन भर में, लेकिन इसके अलावा जो चीज़ें होती हैं, चाहे वो कोल्ड ड्रिंक्स हो, चाहे डोनट्स हो, मिठाइयाँ हो, रसगुल्ले हो, ये जितनी भी चीज़ें होती इनमें आप देखते हो एक एक बार में चार चार छः छः चम्मच चीनी आप खा लेते हो। तो मतलब मेरा यहाँ पे चीनी हटाने का है जो आर्टिफिशियल शुगर मिलाई जाती है बाकी चीज़ों में, जो आप घर पे इस्तेमाल कर सकते हो, सेफ वो भी नहीं है, अच्छी वो भी नहीं है, बट एक दो चम्मच कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, चाय कॉफ़ी में इतना तो चल ही सकता है, ठीक है। दूसरा है स्लो वॉक करो। कितना टारगेट बना लो खुद के लिए, क्या टारगेट कि हम दस हज़ार स्टेप चलेंगे। अब इसको कहीं पे भी आप अपनी स्टॉप वॉच में या फिर आप अपनी स्मार्ट वॉच में इसमें फीड कर लो कि डेली के हमें टेन थाउजेंड स्टेप करने ही हैं, कुछ भी हो जाए टेन थाउजेंड स्टेप किए बिना हम नहीं सोएंगे, ये टारगेट बना लो। अब उसके लिए पार्क जाना जरूरी नहीं है, अगर आप घर पे ही हो आप अपने टेरेस पे जा सकते हो, आप जीने होंगे आपके पास उसमें ऊपर नीचे कर सकते हो, कुछ भी करके आपको टेन थाउजेंड स्टेप कंप्लीट करने हैं, स्लो वॉक करनी है उसके साथ। अब इसका रीज़न क्या होता है, जब आप स्लो वॉक करते हो तो आपकी जो फैट स्टोरेज है वहाँ से एनर्जी आती है, लेकिन जब आप आ, क्या कहते हैं थोड़ा सा ऐसा काम करते हो जहाँ हार्ट बीट और तेज होती है, हार्ट रेट ऊपर जाता है, वहाँ से आपके ग्लाइकोजन का यूज़ होता है, ग्लूकोज का यूज़ होता है। तो slow walk ten thousand step is best, ठीक है, इतने में मज़ा आ जाएगा। तीसरा है ये जो जीरा वाटर है, अजवाइन वाटर है, लेमन वाटर है, हनी लेमन है, ये जितनी भी चीज़ें हैं ये अगर कंज्यूम करते हो तो हम इससे नहीं, ये नहीं बोल रहे हैं हम कि आपकी इससे पेट की चर्बी ख़त्म हो जाएगी, नहीं, हम यहाँ पे ये कहना चाह रहे हैं जो जितना भी जीरा वाटर है, लेमन वाटर है, अजवाइन वाटर है, इन सबको अगर आप कंज्यूम करते हो तो फ़ायदा एक ये होगा आपको कि मेटाबॉलिज्म अच्छा हो जाएगा, मतलब जो खा रहे हो वो डाइजेस्ट जल्दी हो जाएगा, एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगा, ब्लोटिंग की प्रॉब्लम नहीं होगी, ये सारी चीज़ें हो जाएंगी अगर आप जीरा वाटर, लेमन, अजवाइन वाटर ये सब इस्तेमाल कर रहे हो तो, ठीक है। उसके बाद सिर्फ एप्स मत करो, एप्स करते हो तो देखो ये भी muscle है, वो भी ट्रेन होगी तो बड़ी नजर आएगी, तो फिर कहोगे पेट निकल आया है। तो केवल एप्स मत करो, अगर करना ही है तो हफ्ते में दो दिन कर लो, is better है। अगर पेट की चर्बी कम करने के लिए पेट की ही एक्सरसाइज कर रहे हो तो वो ग्रो होगा, ठीक है। अगर हमें बाइसेप बनानी है, अगर हम इसकी रोज एक्सरसाइज करेंगे तो बाइसेप ग्रो होगी। तो इस चीज़ को थोड़ा सा दिमाग में लॉजिकल थिंकिंग के तौर पे देखा करो, ठीक है। जूस की जगह होल फ्रूट का इस्तेमाल करो हमेशा। जूस की जगह हमेशा होल फ्रूट। क्या होता है जूसेस में, अब मान लो तीन संतरे आपने खाए, ठीक है, तो तीन संतरे आप एक बार में नहीं खा सकते हो, क्यों? क्योंकि उसमें रेशा भी होता है, फाइबर होता है, सब कुछ होता है। लेकिन वही तीन संतरे का जूस आप एक घूंट में एक बार में पी जाओगे, समझ में भी नहीं आएगा। तो कहीं ना कहीं इनमें भी तो है तो वही शुगर ना, तो मिठास जो होती है वो होती तो शुगर ही है, तो वो भी हमारे लिए खतरनाक है। इसलिए कोशिश करो पूरा फ्रूट फ्रूट खाओ, क्योंकि वो फिर एक ही खा सकते हो तुम, तो उसमें भी हमें एक्सेस शुगर नहीं लेनी है, ठीक है। उसके बाद जो क्या कहते हैं, वैरायटी ऐड करो अपने वर्कआउट में। मतलब कि वर्कआउट तो करना ही पड़ेगा, जाहिर सी बात है। तो वैरायटी ऐड करने का मतलब ये है कभी जिम, कभी जुम्बा, कभी running, कभी वॉकिंग, कभी टेरेस पे वॉक, कभी ट्रैकिंग पे निकल गए। जो भी एक्टिविटी ऐसी हो सकती है जो तुम्हें इंस्पायर करे या फिर तुम्हें अट्रैक्ट करे, इस तरीके का वर्कआउट फॉलो करो जिसमें मन लगे, ठीक है। किसी भी एज में हो आप। Intermittent intermittent fasting, keto fasting, water fasting, इन सब चोचलों में मत पड़ो। आपकी एक नॉर्मल लाइफ स्टाइल है, आपको अब जाके अपने दूसरे काम भी देखने हैं, तो ये फालतू के चोचले करने की जरूरत नहीं है। नॉर्मल अपने रूटीन में रहो, खत्म काम, ठीक है। Add protein to your diet. अगर अपनी डाइट में आप protein ऐड कर सकते हो तो बहुत बेहतर रहेगा। protein आपकी muscle तो बढ़ाएगा, साथ ही साथ आपका जो फैट कम करने का स्पीड है उसको बढ़ा देगा, ठीक है। तो आपका वजन जो है वो बहुत जल्दी घटने लगेगा, तो पेट ऑटोमेटिक घटा हुआ समझ में आएगा। सिर्फ पेट पर फोकस मत करो। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि क्या कहते हैं पेट की चर्बी कम करनी है तो डेली हम पेट करते रहेंगे, नहीं। कोशिश करो कि अगर पेट की चर्बी कम करनी है तो अपर बॉडी भी बिल्ड करो, लोअर बॉडी भी बिल्ड करो, एप्स करते रहो कि ताकि पेट मजबूत रहे। अपर बॉडी आपकी, अब ये देखो मेरे ही देखो कंपोजिशन, ठीक है। अगर हमारी अपर बॉडी ये शोल्डर से लेके यहाँ तक की बेस्ट है, वाइड एकदम, तो अगर हमारा पेट थोड़ा सा निकला भी होगा, एप्स नहीं भी होंगे तो समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो ये चीज़ें कर सकते हो आप। आखिरी में यही है कि स्ट्रेस लेवल थोड़ा सा कम करो, थोड़ा सोचना, बहुत ज़्यादा टेंशन लेना, ये सब चीज़ें कम करो तो और ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए Ram Ram, जय हिंद।